प्यारे बच्चों, नमस्कार। हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। कल हमने हिंदी की कक्षा में किताब भाषा माधुरी में से पाठ नंबर पाठ को, आठ को पढ़ने का अभ्यास किया था। आज हम बेटा उस पाठ के पीछे आपको जो अभ्यास कार्य दिए गए हैं, आज हम उसको करेंगे। ओके? तो आप अपनी बेटा भाषा माधुरी किताब पेज नंबर अठारह पर खोलेंगे। हाँ जी बेटा, ये है पेज नंबर अठारह। सबसे पहले आप इस पेज के ऊपर बेटा आज की डेट मेंशन कर लेंगे। उसके बाद देखिए अभ्यास, यहाँ पर आपको दिया गया है कुछ अभ्यास कार्य। इसमें है प्रश्न नंबर एक, मौखिक उत्तर दीजिए। यहाँ पर देखो बेटा, नीचे आपको पांच प्रश्न दिए गए हैं। आपने एक एक करके इन प्रश्नों को रीड करना है, इनको पढ़ना है और आपने इनका मौखिक उत्तर देना है। मौखिक मतलब बोलकर उत्तर देना है। ओके, तो देखिए सबसे पहले प्रश्न नंबर क, आज कौन आया? हमने बेटा पाठ अच्छे से रीड किया था तो आपको याद होगा कि कौन आया था, जादूगर। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या आएगा, जादूगर। अगला प्रश्न, जादूगर ने क्या शुरू किया? जादू। जादूगर ने क्या शुरू किया? जादू। फूलदान से क्या निकल कर उड़ा? कबूतर। जब जादूगर ने जादू किया था फूलदान पर तो उसमें से क्या निकल कर उड़ा था? कबूतर। तो इसका उत्तर आएगा कबूतर। पीले रुमाल से कौन कूदा? इसका उत्तर आएगा बेटा चूहा। जब कबूतर निकालने के बाद जादूगर ने पीले रुमाल पर जादू किया तो उसमें से कौन कूदा था? चूहा। अगला प्रश्न, जादूगर ने क्या बोलकर जादू दिखाया? हमने पाठ में रीड किया था बेटा कि जादूगर ने एक मंत्र बोला था जिसको बोलकर वो जादू करता था। तो क्या बोलता था वो? वो बोलता था आबरा का डाबरा। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या आएगा? आबरा का डाबरा। ओके बेटा जी, तो ये थे बेटा हमारे पांच प्रश्न जिनको पढ़कर हमने उनके मौखिक उत्तर देने थे। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रश्न पर। प्रश्न नंबर दो, पाठ के आधार पर सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। यहाँ पर देखिए बेटा, नीचे आपको चार वाक्य दिए गए हैं जो कि अधूरे हैं। आपने इन वाक्यों को पाठ के आधार पर पूरा करना है, मतलब कि जैसे ये वाक्य पाठ के अंदर आए थे वैसे ही हमने इसको पूरा करना है। और आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर देखिए आपको दो दो उत्तर दिए हुए हैं, इनमें से जो उत्तर ठीक है उस शब्द को टिक करके हम यहाँ पर फिल करेंगे। देखिए बेटा, पहला वाक्य, वह लाल डैश पहनकर आया। जादूगर ने लाल रंग का क्या पहना था बेटा, कमीज या जूता? तो इसका ठीक उत्तर क्या है बेटा, जूता। तो आप जूता शब्द पर टिक करेंगे और इसको यहाँ पर आप भर देंगे। अगला वाक्य, डैश निकल कर उड़ा, कबूतर या चूहा? कौन निकल कर उड़ा था बेटा, कबूतर। तो यहाँ पर हम कबूतर शब्द पर टिक करेंगे और इसको आप यहाँ पर भर देंगे।
चूहा डैश बाईं तरफ भागा, निकलकर या कूदकर। पाठ में ये लाइन आई थी बेटा, चूहा कूद कर बाईं तरफ भागा। तो हमारा ये शब्द ठीक है और इस शब्द पर टिक करके हम इसको कहाँ पर भरेंगे? इस वाक्य में। सो चूहा कूद कर बाईं तरफ भागा। कमाल का डैश दिखाकर चला गया, चाकू या जादू? कौन सा उत्तर ठीक है? जादू। ये शब्द यहाँ पर भरने से हमारा ये वाक्य पूरा हो जाएगा। सो कमाल का जादू दिखाकर चला गया। हाँ जी बेटा, तो यहाँ पर देखिए हमने ये सारे शब्द यहाँ पर भरकर इन वाक्य को पूरा कर दिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर, प्रश्न नंबर तीन। पाठ में आए उ मात्रा के शब्दों पर घेरा लगाइए। नीचे बेटा आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों में से हमने उन मात्राओं पर, उन शब्दों पर घेरा लगाना है जो बड़ा उ मात्रा के शब्द हैं। तो हम पहले एक एक करके इन शब्दों को पढ़ेंगे, फिर हम देखेंगे कौन सा शब्द बड़ा उ मात्रा का है। जैसे कि पहला शब्द देखिए, रुमाल। अब इसमें देखिए र को कौन सी मात्रा है? छोटा उ की, तो हम इस पर घेरा नहीं लगाएंगे। अगला शब्द कबूतर, इसमें ब को मात्रा बड़ा उ की, तो ये शब्द हो गया बड़ा उ मात्रा वाला, तो इस शब्द के ऊपर हम क्या लगा देंगे? घेरा लगा देंगे। आगे देखिए जादूगर, इसमें भी द को मात्रा चेक करिए, बड़ा उ की मात्रा, तो हमने तो बड़ा उ की मात्रा वाले शब्दों पर घेरा लगाना है, तो हम इस शब्द के ऊपर भी घेरा लगाएंगे। आगे देखिए घुमाकर, इसमें बेटा घ को कौन सी मात्रा है? छोटा उ की, तो हम इस शब्द पर घेरा नहीं लगाएंगे। अगला शब्द खुश, इसमें भी ख को छोटा उ की मात्रा, तो इस पर भी घेरा नहीं लगाएंगे। नेक्स्ट शुरू, इसमें श को छोटा उ और र को बड़ा उ, तो यहाँ पर बेटा र को बड़ा उ की मात्रा है ना, तो ये शब्द बड़ा उ मात्रा वाला भी बन गया, तो हम इस शब्द के ऊपर भी क्या लगा देंगे? घेरा लगा देंगे। ओके बेटा, इस तरह से आपने भी इस प्रश्न को पूरा करना है। आगे देखिए बेटा, अब यहाँ पर आपको बड़ा उ मात्रा वाले कुछ और नए शब्द दिए गए हैं, आपने इन सारे शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करना है। देखिए जादूगर, डमरू, तूफान, कबूतर, खजूर, शहतूत, जूता, फूलदान, पूजा, रूखा। र में बेटा जहाँ पर बड़ा उ की मात्रा लगती है वहाँ पर आपने स्पेशली ध्यान देना है कि जो बड़ा उ की मात्रा होती है वो र के नीचे नहीं लगाई जाती, र के पीछे लगती है। सो रूखा, रूठा, रूप, शुरू। तो ये सारे शब्द थे बेटा बड़ा उ मात्रा के शब्द। आज आपने इन शब्दों को पढ़ने का अभ्यास भी करना है। तो इस तरह से बेटा आज आप पेज नंबर 18 का ये सारा अभ्यास कार्य अपनी किताब पर पूरा करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।